फतेहपुर से सांसद साध्वी ज्योति निरंजन हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि प्रधानमंत्री Narendra Modi की दूसरी Cabinet में भी मंत्री पद की शपथ लेंगी। मैम, इससे पहले की Cabinet में भी आप शामिल थी, इस बार फिर शामिल हो रहे हैं। कितनी चुनौतीपूर्ण रहेगी ये Cabinet और क्या कहना चाहेंगी, दो बार लगातार आपको Cabinet में शामिल किया जा रहा है?
माननीय प्रधानमंत्री जी के लिए और माननीय अमित शाह जी के लिए मैं बहुत बहुत ईश्वर से कामना करती हूँ कि स्वस्थ रह करके बरसों इस देश की सेवा करते रहें। और हम जैसे व्यक्तियों के लिए तो कल्पना थी कि हम मंत्रिमंडल में शामिल होंगे। हम तो गांव गरीब, एक गरीब किसान और एक फोड़ा चलाने वाले बाप की बेटी हूँ और मुझ जैसे व्यक्ति पर विश्वास जताया है तो मैं समझती हूँ कि उस विश्वास को हम कायम रखें।
कि आपने कहा कि आप गरीब परिवार की बेटी हैं, बे, बेटियों की तादाद संसद में बढ़ी है, तकरीबन बीजेपी से ही 40 सांसद महिलाएं हुई हैं और आप दूसरी बार मंत्रिमंडल में शामिल हो रही हैं। क्या लगता है कि अब महिला प्रतिनिधित्व बढ़ेगा देश के अंदर, संसद के अंदर?
भारतीय जनता पार्टी से अधिक महिलाएं जीत करके आई हैं। पार्लियामेंट में उस बार पूरी पार्लियामेंट में बासठ महिलाएं थी, इस बार उससे ज़्यादा बढ़ करके आई हैं। मैं ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ अगला जब चुनाव हो तो महिलाएं दिखें पार्लियामेंट में, इससे ज़्यादा अधिक।
काफ़ी मतों से आप फतेहपुर से जीती हैं, अब क्या चुनौती रहेगी आपके आपके लिए फतेहपुर में, क्योंकि आप मंत्री मंत्रिमंडल में भी शामिल रहेंगी और सांसद भी रहेंगी, तो क्या कहना चाहेंगे अपने फतेहपुर की जनता के लिए?
2014 में जब मैं वहाँ पहुँची थी, सच में वहाँ कोई विकास नहीं था, पूरी सड़कें खराब पड़ी हुई थी, स्वास्थ्य की दृष्टि से, शिक्षा की दृष्टि से। आज जब हम उन्नीस में सरकार बना रहे हैं तो मुझे बताते हुए गर्व हो रहा है कि मेरे जनपद में सबसे बड़ी योजना मेडिकल कॉलेज, जो स्वास्थ्य, शिक्षा और चिकित्सा दोनों से जुड़ा हुआ मुद्दा, एक मेडिकल कॉलेज बनने जा रहा है, केंद्रीय विद्यालय भी हो गया और बहुत सारी परियोजनाएं गई हैं, आगे और भी करेंगे।
एक आखिरी सवाल मैम कि मंत्री पद का शपथ लेने के बाद आपके इलाके में ऐसा कौन सा काम है, कौन सा आपका टारगेट बना हुआ है जिसे सबसे पहले करना चाहेंगे आप?
माननीय प्रधानमंत्री जी ने आश्वासन नहीं दिया, जनता को आश्वस्त किया है और वही अस्वस्थता ही जनता विश्वास जताते हुए पुनः बहुत बड़े मैंडेट के साथ जनता ने जनादेश दिया है। हम लोग उस पर काम करेंगे, क्योंकि घोषणाएं नहीं, काम करना चाहिए।
काम करना चाहिए। ये थे साध्वी निरंजन ज्योति, जिनका ये कहना है कि हम आश्वासन नहीं देंगे, काम करेंगे। कैमरामैन संजय दास के साथ इमरान खान, Swaraj Express, दिल्ली।